नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। मैं हूं P C VERMA और आज हम देखेंगे वैश्वीकरण अर्थात Globalization को। तो हमने पहले देखा था कि किस प्रकार से वैश्वीकरण का रूप होता है और किस प्रकार से ये काम होता है। मुख्य तौर पे हम समझ सकते हैं जो वैश्वीकरण है उसे यदि हम कहना चाहें तो ये वैश्वीकरण जो है वो पूरी दुनिया के बीच में कारोबार करने का अब एक नया तरीका बन जा रहा है। और वैश्वीकरण के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें जो हैं, अर्थात चीज़ों का आयात निर्यात एक स्थान से दूसरे स्थान बहुत हद तक बढ़ गया है। टेक्नोलॉजी का प्रयोग जो है वो पूरी दुनिया में ग्लोबलाइज हो गया है, अर्थात हर जगह जो टेक्नोलॉजी एक जगह की है वो दूसरी जगह लगाई जा रही है। और इस प्रकार से वस्तुओं का, सेवाओं का उत्पादन किया जा रहा है और अधिक से अधिक लाभ लेने का प्रयास किया जा रहा है। विदेशी व्यापार जो है, अर्थात विदेशी व्यापार अर्थात कई देशों के बीच होने वाला व्यापार जो है वो बढ़ गया है। कई देशों के बीच संबंध इससे बढ़ गए हैं। जो चीज़ें हैं, वस्तुएं हैं, साथ ही साथ मुद्रा का लेन देन है वो भी बढ़ गया है। और ये जो Globalization है इसके साथ साथ बाजारों का एकीकरण हो रहा है इसके कारण, अर्थात अब इस प्रकार से कॉन्सेप्ट आ रहा है कि जो एक स्थान पे सामान मिल रहा है वो दूसरे स्थान पे मंगाया जा सकता है। विभिन्न माध्यम इसके बन गए हैं, डिजिटल तरीके बन गए हैं जिससे चीज़ें मंगाई जा सकती है। बाजारों का एक तरह से एकीकरण हो गया। वर्चुअल स्पेस पे अर्थात आभासी रूप में बाजार जो है वो आपस में जुड़ते जा रहे हैं। यदि अलग-अलग देशों पे बाजार है, आप देख सकते हैं पहला स्थान, दूसरा स्थान, तीसरा स्थान, तो टेक्नोलॉजी के माध्यम से इन्हें जोड़ा गया है। टेक्नोलॉजी के माध्यम से एक वर्चुअल स्पेस में आते हैं। जो ग्राहक है, कस्टमर वो स्वतंत्र है सामान लेने के लिए, कहीं से भी वो सामान ले सकता है, ऑर्डर कर सकता है, ऑनलाइन ऑर्डर किया जा सकता है। बहुत सारे इसके कारण है कि वैश्वीकरण क्यों संभव हुआ। और वैश्वीकरण का एक और तरीका आप देख सकते हैं, जो भारत में विदेशी व्यापार है, आयात जो है, जो भारत का आयात है वो पहले 1990-91 में बहुत कम था, बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं था, सीमित था, क्योंकि उस समय पे इस प्रकार की व्यवस्थाएं नहीं थी। तो उस समय लगभग पचास हजार करोड़ का व्यापार होता था। और फिर ये समय के साथ साथ बदलता गया, बदलता गया और चौदह पंद्रह में ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया, अर्थात ये आप देख सकते हैं ये बहुत गुना बढ़ चुका है, बहुत ज़्यादा व्यापार हो रहा है। ये रुपए करोड़ में है, अर्थात इतना ज़्यादा करोड़ रुपए का उसमें वृद्धि हो जाना मायने रखता है। इसी प्रकार से जो निर्यात है, निर्यात में वृद्धि हुई, जो सामान हम मंगा तो रहे हैं तो साथ में जो हम सामान भेज रहे हैं, तो नब्बे इक्यानवे में हम सामान भेजा करते थे लगभग तैंतीस हजार करोड़ का, और फिर ये बाद में बढ़कर चौदह पंद्रह में बहुत गुना बढ़ गया। बहुत ज़्यादा व्यापार है जो आपस में बढ़ते गया लोगों के बीच में, और उसके कारण ये आप देख सकते हैं जो अंतर है ये सिर्फ पचास हज़ार करोड़ है, और यहाँ आप देख सकते हैं अट्ठाईस लाख सोलह हज़ार करोड़, और ये है आपका तैंतीस हज़ार करोड़ था जो व्यापार था जो वो होता था, और अब ये बढ़कर हो गया उन्नीस लाख पैंतीस हज़ार करोड़ का कारोबार। अर्थात बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई है वैश्वीकरण आने के बाद। चीज़ों का आदान प्रदान है, चीज़ें आ रही है तो चीज़ें जा भी रही हैं, इस प्रकार से इसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई है और ये वैश्वीकरण इसके लिए कहा जाता है। इसके बहुत सारे कारण हैं। कारक कौन से हैं वो देखेंगे। कारक जो होते हैं वैश्वीकरण, अर्थात टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी जो है वो सबसे बड़ा कारण है। हमने देखा है कि पिछले पंद्रह बीस सालों में टेक्नोलॉजी में बहुत परिवर्तन हुआ है। न सिर्फ वस्तुओं को बनाने के तरीके बदले हैं, मशीनें निकली हैं, मशीनें बनाई गई हैं, बल्कि साथ ही साथ इसके लिए पैसे का जो लेन देन है उसके भी तरीके बहुत सारे बढ़े हैं, डिजिटल तरीके आ गए हैं। पेमेंट जो किया जाता है N F T, R T G S, जो हमने पहले देखा था कि किस प्रकार से नई नई तकनीकों का प्रयोग किया जा रहा है, पैसों का लेन देन करना हुआ या कि जो लेबर हैं, श्रमिक हैं, जो अलग अलग जगहों पे काम करते हैं उनको उनका वेतनमान देना हुआ, इस स्ट्रक्चर बढ़ाना हुआ, साथ ही साथ इसमें जो धन का प्रवाह होता है, जो कच्चा माल खरीदना और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वो सभी चीज़ें प्रौद्योगिकी के माध्यम से संभव हुई है। साथ ही साथ चूँकि अब प्रौद्योगिकी आ गई है तो उत्पादन जो है वो 24 आवर्स करना भी संभव हो गया। डिजिटल पेमेंट हो रहा है, मॉनिटरिंग की जा रही है, अधिक से अधिक चीज़ें बनाई जा रही है, हाईटेक तरीके प्रयोग किए जा रहे हैं।
तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो किसी भी व्यापार को बढ़ाने के लिए बहुत कारगर हैं और पेमेंट तुरंत हो जाता है, किसी भी समय हो जाता है। जब पेमेंट हो जाता है तो माल मिल जाता है, कच्चा माल। और इसी प्रकार से जब सामान बन जाता है तो उसकी डिलीवरी जो है वो भी बहुत आसानी से हो जाती है, क्योंकि पेमेंट जो है ग्राहक भी बहुत हद तक जो उनके होते हैं, जो कंपनियां होती हैं उनके जो ग्राहक होते हैं वो भी पेमेंट तुरंत कर देते हैं। तो फंड का जो फ्लो है, धन प्रवाह जो है तेज हो गया है, बहुत तेज हो गया है। तुरंत पैसा एक खाते से दूसरे खाते पहुंच जाता है, एक देश से दूसरे देश पहुंच जाता है। तो ये चीज़ें जो थी इनके कारण बहुत हद तक प्रौद्योगिकी ने इसमें फ़ायदा पहुंचाया है। प्रौद्योगिकी का प्रयोग है मुख्य कारण। इसके साथ साथ प्रौद्योगिकी में न सिर्फ चीज़ें बनाई जा रही हैं, पैसा लिया दिया जा रहा है, बल्कि साथ में परिवहन जो परिवहन के भी बहुत सारे साधन आ गए हैं, शिप्स आ गए, बहुत तेज चलने वाले हवाई जहाज आ गए, बहुत प्रकार की सुविधाएं आ गई। तो इन सब कारणों से साथ ही साथ पैकिंग इत्यादि के लिए भी मशीनरी आ गई है। तो इनके कारण से बहुत जल्दी सामान को बनाया जाता है और एक स्थान दूसरे स्थान भेजा जाता है, पेमेंट भी तुरंत हो जाता है, परिवहन भी तुरंत हो जाता है, तो लोगों के पास सामान तुरंत पहुंचता है। तो तेजी आ गई है सभी चीज़ों में प्रौद्योगिकी के कारण। साथ ही साथ कंप्यूटराइज सिस्टम से सारी चीज़ों का मैनेजमेंट किया जाता है। तो आपने देखा कि जहाँ पे कंप्यूटर टेक्नोलॉजी होती है वहाँ पे बहुत जल्दी जल्दी काम होता है, अर्थात जो चीज़ें हैं वो जल्दी जल्दी से लोग मैनेज कर पाते हैं, चीज़ें बढ़ा पाते हैं। और ये सारी चीज़ें जो हैं लोगों के व्यापार को तेज़ तरीके से ले जाने के लिए, साथ ही साथ न सिर्फ जो प्रौद्योगिकी है वो पैकेजिंग इत्यादि की व्यवस्था करता है, बल्कि साथ ही साथ जब डिस्ट्रीब्यूशन होता है, वितरण, वितरण के सारे चरणों को पूरा करने के लिए भी प्रौद्योगिकी का सहारा लिया जाता है। वितरण जो है बहुत तेज तरीके से, प्रभावी तरीके से हो पाए और इच्छित जगह पे हो पाए। अब चूंकि मैपिंग भी आ गया है, मैप भी आ गया है, तो जो आ, मैप या आप कह सकते हैं कि जो नया टेक्नोलॉजी आ गया है जीपीएस का, अर्थात जी जीआईएस का, ग्लोबल इंफॉर्मेशन सिस्टम जो आ गया है, इससे आपको अलग अलग जगहों पे कहाँ पे कच्चा माल है, कहाँ पे आपको सामान ले जाना है, कहाँ पे आपको डिलीवर्ड करना है, अर्थात जो कस्टमर है उसका जो इन्फॉर्मेशन है वो भी मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं globalization में बहुत हेल्प कर रही हैं और इसके कारण से लोग बहुत जल्दी से अपने सामान को ले पाते हैं, चीज़ों की डिलीवरी हो जाती है और तीव्रता से हो पाती है, क्वालिटी भी मेंटेन रहती है अगर सामान बनकर तुरंत मिल जाए। और अगर किसी भी प्रकार की परेशानी हुई तो और भी इसमें बहुत सारे तरीके हैं कि किस प्रकार से जो परिवहन किया जा रहा है उसको बचाया जा सके। अधिक से अधिक स्थान इस प्रकार से चुने जाते हैं जहां पर वस्तुओं की आवश्यकता है और वहां पे सामान को रखा जाता है। ये अब वर्चुअल आप समझ सकते हैं कि जैसे मान लीजिए किसी स्थान पे बहुत सारे लोग जो हैं मोबाइल खरीदते हैं, तो जो कंपनी है वो उस स्थान पे बहुत सारे मोबाइल रख देगी पहले से। जैसे ही रिक्वायरमेंट आएगा, पेमेंट तो डिजिटली हो जाएगा और सामान जो है वो तुरंत पहुंच जाएगा, क्योंकि सामान उसके आसपास ही रखा हुआ है जहां पे आवश्यकता है। कंपनी ने उस जगह को पहचान लिया और फिर वहां पर उस प्रकार से ये काम बहुत तेजी से हो रहा है। टेक्नोलॉजी ने बहुत ज़्यादा फ़ायदा इस पे दिया है। साथ ही साथ अब चूंकि पास से उसको सामान मिल रहा है तो उसको उसका खर्चा भी कम लगेगा। तो कंपनी जो है, अर्थात जो कंपनी मोबाइल की है मान लीजिए, तो वो उस ग्राहक को उसके लिए कुछ हद तक रिलीफ दे सकती है, डिस्काउंट दे सकती है। आपने देखा होगा जो ऑनलाइन खरीदी होता है उसमें कई बार बहुत सारे इस प्रकार के ऑफर रहते हैं कि समझ ही नहीं आता कि इतनी कम कीमत में कोई चीज़ कैसे मिल रही है। तो उसका कारण ये होता है कि लोकलाइज हो गया है, जो ग्लोबल चीज़ें हैं, अर्थात ग्लोबल चीज़ों को लोकलाइज कर दिया जाता है। इस प्रकार से कंपनियां होती है पूरी दुनिया में फैली होती है, तो वो इस प्रकार से अपना कामकाज करते हैं कि जो सामान है, मशीनरी है और अन्य चीज़ें जो हैं वो बहुत आसानी से लोगों को मिल पाए और कीमत जो है इससे फिर वसूल हो जाता है कि उन्होंने अपने पहले से ही इस पे काम कर लिया हुआ है, तो ये चीज़ें वसूल हो जाती है। इसके अलावा जो कारक और दूसरा कारक है वो है स्थानीय नियमों का परिवर्तन होना। अर्थात पहले तो हो गया टेक्नोलॉजी का प्रयोग और दूसरा जो है वो है नियमों के कारण, अर्थात जो नियम होते हैं, उदारीकरण किया गया। उदारीकरण का अर्थ है नियमों में ढील देना, अर्थात यदि कोई कंपनी, बहुराष्ट्रीय कंपनी किसी देश में कारोबार करना चाहती है तो उसे नियमों में छूट दी जाती है, कुछ हद तक छूट दी जाती है और इन छूटों का कारण होता है साथ ही साथ कंपनियों को संरक्षण प्रदान किया जाता है। जब वो अपना व्यापार लगाते हैं तो कुछ हद तक उन्हें इस तरह की चीज़ों में छूट मिलती है कि वो अपना व्यापार आसानी से लगा सकें, अपना कारोबार अच्छे से कर सकें और इसके कारण कंपनियां अधिक से अधिक उत्साहित होती हैं अपना व्यापार लगाने के लिए। दूसरे देश में व्यापार लगाना बहुत आसान नहीं होता है, पूरे उनको वहाँ पे संसाधन लगाने पड़ते हैं, लेकिन यदि सरकार की ओर से सहायता मिल रही है, उदारीकरण किया गया है, नियमों में ढील दी जा रही है, कुछ छूट दी जा रही है, तो लोग इसके लिए आकर्षित हो जाते हैं। अब जैसे मान लीजिए किसी देश में कुछ वस्तुओं को छूट दी गई, अर्थात आप आइए और आपसे जो टैक्स है वो आधा लिया जाएगा, अर्थात जो टैक्स चल रहा है उससे आधा लिया जाएगा, तो निश्चित तौर पे कंपनी के लिए फायदा। यदि वो प्रोडक्ट बना कर लाता है तो उसे टैक्स पूरा देना पड़ेगा, यदि प्रोडक्ट यहीं पे बनाता है, उसी देश में बनाता है, तो उसे फिर आधा रेट देना पड़ेगा, तो आधा जो टैक्स जो उसका बचेगा वो उसका फायदे में आ जाएगा। तो उसको सिर्फ कंपनी लगाना है, मशीनरी उसकी दूसरी देश में रखी हुई है, तो यहाँ आके अपनी मशीनरी को लगा लेगा, यहीं पे प्रोडक्शन करेगा और फिर यहीं पे वो सामान देगा लोगों को। तो इससे बहुत हद तक न सिर्फ इस देश का भी विकास होगा, जिस देश ने उदारीकरण किया है, लाभ दिया हुआ है, वहाँ पे तुरंत लोगों को अच्छी वस्तुएं मिलेंगी, कम कीमत पे मिलेंगी। तो साथ ही साथ कंपनी को भी फायदा होगा, उसका जो प्रॉफिट है वो बढ़ेगा। यहाँ पे मार्केट जो है वो मार्केट में कब्जा करेगा, उसको और भी अवसर मिलेंगे, चूंकि यदि वो इस स्थान पे आ जाता है तो उसे भविष्य में और भी अवसर मिलने की संभावना बढ़ जाएगी। इस प्रकार से उदारीकरण जो है वो बहुत हद तक, उदारीकरण का कार्य जो है वो शुरुआत में नहीं किया गया था, जब देश आज़ाद हुआ तो उस समय नहीं किया गया था। बाद में क्योंकि उदारीकरण से जो तकनीक आती है, उस तकनीक से न सिर्फ उस कंपनी को फ़ायदा होता है, बल्कि जो देश है जहाँ पे वो तकनीक आ रही है उसे भी बहुत सारी नई तकनीकें मिलती है और उसका अनुसरण करके जो बाकी कंपनियां भी होती है आसपास की जो दूसरी कंपनियां होती है उन्हें भी अपनी टेक्नोलॉजी सुधारने और आगे बढ़ने का रास्ता इससे मिलता है। तो जो विदेशी कंपनियां हैं वो बिना रोके टोके इस प्रकार से काम कर सकती हैं। उदारीकरण जो है बहुत बड़ा रास्ता है और इसके कारण से कंपनियां जो है वो वैश्वीकरण में लाभ उठाने के लिए साथ ही साथ उत्पादन करने के लिए बहुत हद तक आगे बढ़ी हैं। उदारीकरण से नियंत्रण जो है सरकार का वो कम हुआ है कंपनियों के ऊपर, और नियंत्रण कम होने से जो कंपनियां हैं वो खुल के अपना व्यापार कर सकती हैं, अच्छे से व्यापार कर सकती हैं, चूँकि उन्हें नियम कानूनों में बहुत ज़्यादा नहीं बनना पड़ता। और ये है बहुराष्ट्रीय कंपनियों का वैश्वीकरण में संबंध। तो ये जो कारक हैं ये बहुत बड़ा प्रभाव करते हैं वैश्वीकरण के लिए, साथ ही साथ कंपनियों को एक देश से दूसरे देश में आने के लिए सपोर्ट करने के लिए। उदारीकरण में एक चीज़ और होती है कि उन्हें आर्थिक सहायता भी कई बार मिलती है सरकार की ओर से, ज़मीन भी दी जाती है, श्रमिक जो हैं वो भी वहाँ पे उनको मिल जाते हैं, तो इनके कारण वैश्वीकरण का कार्य बहुत आसान हो जाता है। तो globalization वैश्वीकरण में आज के लिए इतना ही बच्चों। आपसे अनुरोध है कि हमारे साथ बने रहिए, हम आगे और इस पे चर्चा करेंगे। तो आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए लिंक इस वीडियो के नीचे दिया गया है, सब्सक्राइब लिखा हुआ है, जिस पे क्लिक करेंगे और आप हमारे साथ जुड़ जाएंगे और हम आपको इसी प्रकार आपसे जुड़ी हुई आपके काम की जानकारी देंगे। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, मैं P C VERMA आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।